आज की इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे कि मिर्च के पौधे पर ज़्यादा मिर्च कैसे पाएँ और उस पर जो बीमारी का अटैक होता है उसे हम कैसे दूर करें। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, जो मिर्च का पौधा आप देख रहे हैं, इस पौधे पर मिर्च तो काफ़ी लगी हुई है एक शाखा पर। इसकी दूसरी शाखा है, उसकी पत्तियाँ मुड़ी हुई हैं, यानी इस पर leafcurl रोग का वायरस आ चुका है। इसे कैसे दूर किया जाए, वही हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। आपको मैं बता दूँ, ये वायरस होता कैसा है। जब पौधे की पत्तियाँ मुड़ने लगें तो इसे ऊपर की तरफ, तो इसे ट्रिप्स बोलते हैं। जब ऊपर की तरफ पत्तियाँ मुड़ें, यदि इस पौधे की पत्तियाँ नीचे मुड़ें तो इसे मैट्स बोलते हैं। जब पौधे की पत्तियाँ मुड़ने लगे नीचे की तरफ इसे, तो ये बहुत बुरी बीमारी होती है। और जो पत्तियाँ ऊपर मुड़ें तो इसे ट्रिप्स बोलते हैं। अब दोस्तों इस पौधे की जो बीमारी है, इसकी पत्तियाँ ऊपर की तरफ मुड़ रही हैं, यानी इस पर ट्रिप्स बीमारी का प्रकोप हो चुका है। अब इस समस्या से हम बहुत परेशान हैं। अब इसे कैसे दूर किया जाए, तो इसके लिए भी हम ऐसा एक पाउडर इस्तेमाल करेंगे जिससे कि हमारे पौधे पर ये बीमारी बिल्कुल नहीं रहेगी। सबसे पहले हम आपको दिखाना चाहेंगे इस पौधे पर जो फूल आए हुए हैं, फूल तो काफ़ी आ रहे हैं, तो इस पर मिर्च पूरी तरह से शुद्ध नहीं आएंगी, क्योंकि इस पर बीमारी का इतना अटैक ही है। इस पौधे के फूल गिरने लगेंगे और हमारा पौधा अंत में मर जाएगा। तो दोस्तों हमें करना क्या है कि इस बीमारी से बचने के लिए हम कुछ पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। उससे पहले हम एक और बात बताना चाहते हैं आपको, जब पौधा फूल पे आ जाए तो आपको करना क्या है कि आप अपने पौधे में कम पानी डालें। यदि ज़्यादा पानी आप डालेंगे तो पौधा तो ग्रो करता रहेगा, पर लेकिन उतने ज़्यादा आपको मिर्च नहीं दे पाएगा। तो दोस्तों इस बीमारी की पहचान यही है जिसे हम leafcurl virus के नाम से जानते हैं। वही वायरस हमारे पौधों पर ज़्यादा मिर्च नहीं आने देता, क्योंकि उस बीमारी का पूरी तरह से हमारे पौधे पर प्रकोप हो जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम उस पाउडर को आपको दिखाना चाहेंगे और इस पौधे पर स्प्रे भी करके हम बताएंगे, और आप उससे अपने पौधे की बीमारी को दूर पूरी तरह से कर पाएंगे और आपका पौधा बिल्कुल शुद्ध हो जाएगा, यानी इस पर जो पत्तियां नहीं निकलेंगी वो बिल्कुल शुद्ध आने लगेंगी। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इस पौधे पर स्प्रे करने के लिए यहाँ पर हमने कुछ पानी लिया हुआ है।
जब पानी लेने के बाद में करीबन हमारे पास थोड़े से पौधे हैं तो हमने ये 400 ग्राम के करीब पानी लिया है। पानी लेने के बाद में जो हम पाउडर ले रहे हैं वो मैं आपको अब बताता हूँ।
ये देखिए दोस्तों, आप जो मेरे हाथ में पाउडर देख रहे हैं, ये माइसीसाइड पाउडर है और इससे हमारे मिर्च के पौधे पर बिल्कुल भी रोग नहीं रहता। जो भी नई पत्तियाँ निकलेंगी वो बिल्कुल शुद्ध निकलेंगी और हमारे पौधे की जो मिर्चें वो पूरी तरह से शुद्ध आने लगेंगी। तो दोस्तों, हमें करना है क्या है कि थोड़ा सा पाउडर लेना है, जितने आपके पास पौधे हों उस अनुसार से आपको ये लेना है। लेने के बाद में हम इसका एक घोल सा बनाएँगे, यानी कि इस पानी में हमने डाल लिया है और इसे हम पूरी तरह से घोल लेंगे और इस स्प्रे बोतल में भर के और इसे हम अपने पौधों पर यूज करेंगे। तो दोस्तों, इस तरह से आपको ये घोल लेना है और हमारे पौधे पर जो leafcurl virus की जो बीमारी थी वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। तो आपको करना क्या है, तीन से चार मिनट तक ऐसे ही आपको घोल देना है। जब आप घोल देंगे फिर इसके बाद में हम इसे बोतल में भर लेंगे। तो चलिए फिर हम इसे जल्दी से बोतल में भर लेते हैं। तो दोस्तों, हमने यहाँ पर एक दो लीटर की बोतल ली हुई है और इसमें हम पूरी तरह से जो हमने बनाया है इस मिर्च के पौधे के लिए, इसे हम मिला देंगे। मिला देने के बाद में आपको करना क्या है कि अपने मिर्च के पौधे पर पूरी तरह से स्प्रे करना है। तो ये देखिए दोस्तों, अब हम अपने मिर्च के पौधे पर इसका स्प्रे कर रहे हैं। अब इस स्प्रे से हमारे मिर्च के पौधे पर दो से तीन दिन बाद अपने आप ये बीमारी दूर होने लगेगी और हमारे मिर्च के पौधे के जो फूल हैं और बिल्कुल नहीं गिरेंगे और हमारे पौधे पर ज़्यादा फूल आने लगेंगे। उसके बाद में तो फिर वो पूरी तरह से मिर्च में कन्वर्ट हो जाएँगे। तो दोस्तों, आप इस बीमारी को इस तरह से अपने पौधे से बिल्कुल दूर कर सकते हैं। आपको करना क्या है कि ये पौधा पूरी तरह से आपको नहला देना है। जब आप ऐसा कर लेते हैं तो आपके पौधे पर बीमारी आसपास भी नहीं भटकेगी। तो जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि मैंने पूरी तरह से इस पौधे को मैं नहला रहा हूँ। आपको बस यही प्रक्रिया अपने पौधे पर करनी है। तो दोस्तों, उम्मीद है आज की जो वीडियो आपको अवश्य पसंद आई होगी। और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो आपसे मेरा अनुरोध है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि अन्य लोगों को ये जानकारी मिल पाए। तो अगली वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.